Hello everyone, स्वागत है आप सभी का हमारी स्योडियो चैनल पे आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि इस्टाग्राम पे ड्राफ्ट में सेब किया हुआ वीडियो कैसे डिलेट करें कई बढ़ क्या होता है हमें इस्टाग्राम पे कोई रील्स पोस्ट करना होता है और उसे जो है हम पोस्ट नहीं कर पाता है उसे कैंसिल कर देता है कैंसिल करने के बाद वो जो है हमारे ड्राफ्ट में सेब हो जाता है लेकिन जब भी हम उस ड्राफ्ट वीडियो को अपने इस्टाग्राम के प्रोफाइल से अटाना चाहते है अगर अभी तक आपने अमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया थो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ महां बेल आईकन को भी प्रेस कर ले तो चलिए हम चलते हैं अपने मॉगाल इसकिन पर और वहीं पर आपको बताते हैं कि कैसे बिल्कुली इसली आप Instagram के draft video को कैसे delete कर पाएंगे तो चलिए हम चलते हैं mobile skin पे तो देख सकते हैं जैसे कि हम आ चुके हैं अपने mobile skin पे चलिए अब हम आपको बताते हैं कि Instagram में save किये हुए draft video को कैसे आप delete करेंगे तो चलिए हम अपना Instagram open कर लेते हैं Instagram open करने के बाद आप जैसी profile वाले option पर आएंगे और विल्स वाले option पर आएंगे तो यहां पर आपको एक draft वाला option दीख जाएगा आपका यहां पर जो भी post है वो भी दीख जाएगा और जैसी आप इस पर draft वाले option पर click करेंगे तो यहां पर जैसे कि दो वीडियो है हमारा यह draft में save है हमें इसे delete करना है तो इस video को कैसे delete करना है चलिए हम आपको बताते हैं तो बिल्कुल ही simple सा process है simple आपको अपने draft वाले वीडियो में चले जाना है ड्राफ्ट वाले वीडियो में जाने के बाद सबसे उपर एक select का option है, इस पर आपको click करना है, इस पर click करने के बाद आपको जो भी ड्राफ्ट वाले वीडियो यहां से delete करना है, उसको simple यहां से select कर लेना है, select करने के बाद यहां पर नीचे एक discard का option है, इस पर आपको simple click करक तो देख सकते हैं बिल्कुल ही इसली हमारा ड्राप्ट वीडियो जो है यहां से डिलेट हो चुका है अब जो है हमें ड्राप्ट में कोई भी वीडियो यहां से नहीं देखेगा इस तरह आप बिल्कुल ही इसली आप अपने इस्टाग्राम के drop video को डिलेट कर सकते हैं उम्मिद करते हैं दोस्तों ये video आपको समझ में आ गया होगा और आपके लिए helpful होगा तो video अगर पसंद आया हो और आपके लिए helpful हो तो video को like करें चैनल को subscribe कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ठीक है दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में न्यू हैलफुल वीडियो के साथ